Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। आज का मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल था, तो आज अपने फ्री telegram channel पे मैं Nifty Bank Nifty का ट्रेड प्रोवाइड नहीं किया। डायरेक्ट मैं ओनली सिंगल ट्रेड, कल जो मैं एनालिसिस दिया था उस पे ही मैं काम करवाया और उसके अंदर ही प्रॉफिट बुकिंग हो गया। और पेड ग्रुप में 3 से 4 कॉल तो रेगुलर बनते हैं, तो 3 से 4 कॉल पेड ग्रुप में भी हमारे हो गए और प्रॉफिट बुकिंग भी कंप्लीट। एसआईपी ग्रुप में मैं अभी ट्रेड्स प्रोवाइड करने वाला हूँ एंड आपको पता है मैं एनालिसिस के फ्री सीरीज वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, जैसे combination of RSI and MACD and combination of RSI and EMA and combination of EMA and MACD. Fourth series video आज रात में अपलोड होने वाला है साढ़े आठ नौ बजे। उसके अंदर मैं व्हाट्सएप नंबर भी प्रोवाइड कर रहा हूँ, अगर आपको लर्निंग करना है मार्केट के बारे में तो उस व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो दोस्तों। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं Nifty 50 और बाद में Bank Nifty की दोनों के एनालिसिस। पहले मैं Nifty 50 की दूंगा, बाद में Bank Nifty की दूंगा। अभी देखो 200 EMA जब से ब्रेक किया है, मैं आप लोगों को एक ही बात बोल रहा हूँ, मार्केट बढ़ने से ज़्यादा मार्केट गिरेगा। अगर मार्केट बढ़ भी रहा है तो मार्केट ब्रेकडाउन तक ही जाएगा, ब्रेकडाउन ब्रेक नहीं करेगा, क्योंकि मार्केट फॉल है तो मार्केट वहां से रिट्रेस करेगा। ये मैं कल की एनालिसिस Nifty 50 की वीडियो में बताया, परसों भी बताया, उससे पहले ही बताया। जैसे ये दो बार 200 EMA ब्रेक करके नीचे आया, जब जब मैं बताते गया, क्या बताते गया, मार्केट के अंदर अगर 200 EMA ब्रेक करके कैंडल फॉर्मेशन नीचे हो रहा है तो हमें क्या करना है, मार्केट पे बाइंग पे फोकस नहीं करना है, मार्केट पे ब्रेकडाउन पे फॉल पे फोकस करना है। फॉर एन एग्जांपल, ये नीचे गिर गया, ये एक ब्रेकडाउन है, ये दूसरा ब्रेकडाउन है, उसके बाद ये तीसरा ब्रेकडाउन है, उसके बाद रैली है, ये ब्रेकडाउन है, फिर यहाँ पे एक ब्रेकडाउन है, यहाँ पे दूसरा ब्रेकडाउन है, फिर फॉल है, फिर यहाँ पे एक ब्रेकडाउन है और यहाँ पे दूसरा ब्रेकडाउन है। अगर हम लोग Nifty 50 के हिसाब से देखेंगे, Nifty 50 ओनली सिंगल ब्रेकडाउन तक एनालिसिस दे रहा है। सेकंड ब्रेकडाउन पे यहाँ पे एनालिसिस नहीं दिया, ये पहला ब्रेकडाउन है, सेकंड ब्रेकडाउन पे यहाँ पे एनालिसिस नहीं दिया, ये पहला ब्रेकडाउन है, सेकंड ब्रेकडाउन पे यहाँ पे एनालिसिस नहीं दिया। अभी मार्केट ऐसा ही चलेगा जब तक मार्केट 200 EMA टच नहीं करेगा या उसके नजदीक तक भी नहीं जाएगा, जब तक हमें प्रॉपर बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं देगा। और 3 दिन पहले और 4 दिन पहले भी मैं आपको बता चुका था, दिसंबर के जो सेकंड या फाइनल वीक होगा, जिधर मार्केट में 2000 पॉइंट का करेक्शन होगा, Nifty 50 में 1000 पॉइंट का करेक्शन होगा, ये मैं बताया। मार्केट में इसमें 2400 पॉइंट का करेक्शन आ गया और इसके अंदर नियर अबाउट, नियर अबाउट इसके अंदर भी करेक्शन चालू है 1000 तक का। फॉर एन एग्जांपल आप देख सकते हो ये 600 है, 18100 है और करेक्शन Nifty 50 लेने वाला है और करेक्शन Bank Nifty लेने वाला है, पर टाइम लगेगा, दोनों को टाइम लगेगा करेक्शन लेने के लिए। अभी जो तो प्रॉपर करेक्शन चल रहा है, रिसेशन नहीं है, ये करेक्शन है, ठीक है। अभी कोविड की भी काफ़ी न्यूज़ेस आ रही हैं, जिस वजह से कई हम लोगों को मार्केट में फेक न्यूज़ है या पॉजिटिव न्यूज़ हो, कोविड का फेक न्यूज़ पे भी मार्केट गिरेगा, पॉजिटिव न्यूज़ पे भी मार्केट गिरेगा, बिकॉज पब्लिक पैनिक होती है, वो मेन रीजन है मार्केट में। तो अभी कल के लाइव मार्केट में हम लोग को एनालिसिस में क्या-क्या करना है, पहले हम लोग ड्रॉ करते हैं आज का ब्रेकडाउन। दो तीन, Nifty 50 ब्रेकआउट यहाँ पे, ब्रेकआउट यहाँ पे। ध्यान से समझिए, अगर कल के लाइव मार्केट में गैप डाउन हुआ तो दोस्तों नो ट्रेडिंग जोन है। क्या है? नो ट्रेडिंग जोन है। अगर मार्केट में गैप अप हुआ, मार्केट न्यूट्रल भी चला, तो हम लोगों को मार्केट में 18080 का सपोर्ट चाहिए बाउंस बैक करने के लिए। अगर ये लेवल ब्रेक कर रहा है, नो ट्रेडिंग जोन। अगर बाउंस बैक कर रहा है तो टारगेट हम लोग 18166 तक का लगा सकते हैं। ध्यान से सुनिए, 18166 तक का लगा सकते हैं। अगर नहीं, मार्केट गैप अप ओपन किया, गैप अप ओपन करने के बाद कैंडल क्लोजिंग 18166 तक का दिया, तो हम लोग को इमीडिएटली अपर ट्रेंड रैली मिलेगा, जिधर 18232 तक का रैली है, आराम से, आराम से, ठीक है। अगर नहीं, मार्केट साइडवेज चलना चाहता है तो दोस्तों साइडवेज मार्केट में भी आपको ये ब्रेकडाउन लेके चलना होगा, ये ब्रेकआउट लेके चलना होगा, ये सिंपल ब्रेकआउट लेके चलना होगा। मार्केट फॉल करने के बाद मार्केट इस तरीके का ट्रेड साइडवेज दे रहा है तो कल का लाइव मार्केट टोटली साइडवेज ही जाएगा। जैसे परसों भी मैं आपको एनालिसिस दिया था, मार्केट फॉल किया है, मार्केट ब्रेकडाउन दिया है, मार्केट ब्रेकआउट दिया है। मार्केट ब्रेकडाउन ब्रेक करेगा तो ऊपर जाएगा, मार्केट ब्रेकआउट ब्रेक करेगा तो नीचे जाएगा। और अगर आप देखोगे तो मार्केट में ब्रेकआउट ब्रेक होने के बाद फॉल हो गया, उसी तरीके का ट्रायंगल पैटर्न बना रहा है। अब ये असेंडिंग ट्रायंगल है, डिसेंडिंग ट्रायंगल है। अगर जब तक ऊपर का लेवल ब्रेक नहीं हुआ तो असेंडिंग ट्रायंगल मालूम होगा, अगर नीचे का लेवल ब्रेक हुआ तो डिसेंडिंग ट्रायंगल हमें मालूम हो जाएगा। तो हम लोग उन दोनों के ऊपर ही पोजीशन पकड़ सकते हैं। Market in between Nifty 50 18,166 रहा, अगर 18,080 के बीच में ट्रेड करता रहा तो आप लोगों को प्रीमियम मिल्टी होगा, उससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। कल के लाइव मार्केट में मैं सबसे ज्यादा बाइंग पे फोकस कर रहा हूँ। कल Friday लाइव मार्केट है, मैं बाइंग पे फोकस कर रहा हूँ। जो लाइव मार्केट आपको Friday से लेके अगले हफ्ते मंडे तक भी खींचता हुआ लेके जाएगा दोस्तों। ये मेरी एनालिसिस है Nifty 50 पे।
अगर हम लोग Bank Nifty पे देखेंगे तो Bank Nifty के अंदर अगर टेक्निकली बात करेंगे, पहले मैं टेक्निकली बात करूंगा, टेक्निकली बात करेंगे तो सेम Nifty 50 जैसा इम्प्रॉपर सेलिंग हो रही है, बाइंग के जगह पे सेलिंग, यानी मार्केट बाइंग पे ही फोकस कर रहा है, पर जानबूझ के इधर प्रीमियम मेल्ट करने के लिए मार्केट अपना गेम खेल रहा है। पर मार्केट कंप्लीटली कंसोलिडेट ओवरबॉट है, RSI 40 पे क्लोजिंग है। कल मैं मेजर से मेजर Nifty 50 में और Bank Nifty में दोनों में भी मैं बाइंग ही देख रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पे Bank Nifty की एनालिसिस करूँ तो Bank Nifty ने को नया ब्रेकआउट दिया, ठीक है। Bank Nifty के अंदर सिमिलर सिंपल ब्रेकआउट के नीचे क्लोजिंग है, तो ये हमें काम नहीं आएगा, ये ब्रेकडाउन है एंड यहाँ पे एक ब्रेकडाउन है, यहाँ पे भी एक ब्रेकडाउन है, पर मैं ऊपर के ब्रेकडाउन तक का रैली नहीं देख रहा हूँ, ये ऊपर के ब्रेकडाउन तक का रैली मैं नहीं देख रहा हूँ, मैं ओनली अपने पहला ब्रेकडाउन एंड सेकेंड ब्रेकडाउन तक रैली देख रहा हूँ। कल जो भी होगा, अगर मार्केट सपोर्ट पकड़ रहा है 42,610 का, 42,610 का, तो मार्केट 42,869 तक का रैली दे सकता है, पक्की बात है, रैली दे सकता है। अगर मार्केट इन बिटवीन ट्रेड होता हुआ नीचे भी गिरना है तो इसे 42,730 तक का जाके रिट्रेस होना है कल, अगर सपोर्ट पकड़ लिया। अगर नहीं, मार्केट गैप अप ओपन करने के बाद रिट्रेस कर रहा है तो मार्केट फिर से 42,230 के पास ही हमें देखने को मिलेगा। कल मेजर लेवल क्या है हम लोगों को डिसीजन लेने के लिए, 42,600, 42,330, ये दो लेवल से हमें डिसीजन लेने के लिए। अगर मार्केट साइडवेज चलने लगा तो प्रीमियम मेल्ट होगा, अगर नीचे का लेवल पे मार्केट ओपनिंग देता है तो नो ट्रेडिंग जोन है दोस्तों Bank Nifty में। तो दोस्तों एनालिसिस आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना।